ओम शांति। हमें इस जीवन में बहुत सहनशील बनना है। योगी सहनशील होते हैं, क्योंकि योग लगाते लगाते उनका चित्त शीतल हो जाता है। वो सहन करने में आनंद का अनुभव करते हैं, वे सहन करने में अपनी विजय का अनुभव करते हैं। क्रोध करने में तो उन्हें अपनी हार लगती है, परेशान होने में तो उन्हें दूरी महसूस होती है बाबा से। इसलिए हम सभी योगी आत्माएँ, बाबा की समीप आत्माएँ बहुत सहनशील बने। सहनशीलता हमारी नेचुरल गुण है, हमारी शक्ति है। हम जिस चीज को चाहें आराम से सहन कर सकते हैं। शारीरिक बीमारियों की अगर बात हो तो जितना जितना हम देह से न्यारे बनेंगे, हमारी सहन शक्ति बढ़ती जाएगी। जितना जितना हम मास्टर सर्वशक्तिवान का अभ्यास करेंगे, हमारी ये शक्ति बढ़ती जाएगी। रोज सवेरे उठकर अपने को याद दिलाना है, मैं ईश्वरीय शक्तियों से संपन्न मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, अर्थात सारी शक्तियाँ मेरे पास हैं, मेरे पास संपूर्ण सहन शक्ति है। तो ये शक्ति कार्य करने लगेगी, एक्टिव हो जाएगी। भिन्न भिन्न तरह की बातें सबको परिवारों में सहन करनी पड़ती हैं। ज्ञान में चलते हैं, दूसरे नहीं चलते, तो बहुत सहन करना पड़ता है। ज्ञान में चलते हैं या थोड़े लोग उग्र स्वभाव के हैं तो उनकी कटु वाणी सहन करनी पड़ती है, अपमान सहन करना पड़ता है। कई लोग तो ऐसे हैं पीछे ही पड़े रहते हैं, बुरा बोले बिना उन्हें चैन नहीं आती। संगठनों में भी कई तरह की बातें सहन करनी पड़ती हैं, सर्दी गर्मी भी, सुख दुख भी। कभी बहुत अच्छाई मिलेगी, कभी बहुत कम अच्छाई मिलेगी, कभी साधन मिलेंगे, कभी नहीं मिलेंगे। और बाबा ने तो ये सिखाया कि तुम्हें मान अपमान, सुख दुख, हार जीत, निंदा स्तुति सब कुछ सहन करना है। यही ज्ञानी आत्मा के लक्षण हैं। तो हम अपने को सहन करने के लिए तैयार करें। हम नहीं सहन करेंगे तो कौन सहन करेगा? हम संसार की सबसे अधिक शक्तिशाली आत्माएं, जिन्हें परमात्म शक्तियां प्राप्त हैं, वो तो सहज भाव से सब कुछ सहन कर सकते हैं। बस ये एक सुंदर संकल्प रख लें, मैं हंसते हंसते सहन कर सकता हूँ, कर सकती हूँ। सहन करने में मुझे कुछ कठिनाई नहीं, ये तो मेरे मेरे श्रृंगार हैं, मेरे गले का हार है। सहन करके मुझे आनंद आता, अपनी विजय की अनुभूति होती है। मुझे लगता है कि मैंने बाबा की आज्ञाओं का पालन किया, उसने सदा कहा है बच्चे सहनशील बनो, तो बहुत खुशी होगी। ऐसे ही हमें समाने की शक्ति भी धारण करनी है। कोई कुछ कहता है उसको हम समा लें, सुन तो लेते हैं, सहन भी कर लेते हैं, लेकिन यदि समाएंगे नहीं, समाना माना हजम करना, समाने का अर्थ है कि उस चीज़ का चिंतन न चले, वो चीज़ हमारी खुशी को नष्ट न कर दे, वो हमारी शक्तियों को खाने न लगे। तो सहन करने के साथ समा लेना और भुला देना ये भी बहुत आवश्यक होता है। जितना बड़ा दिल हमारा होता है उतना हम समा लेते हैं, जितना बातों को हम सहज भाव से लेते हैं उतना हम समा लेते हैं। और यदि हम ये सोचते हैं इन्होंने ये क्यों कहा, ये तो हमारे पीछे पड़े हुए हैं, ये कभी हमें सुख से रहने नहीं देंगे, ये हमें आगे बढ़ने नहीं देंगे, तो हम कुछ भी समा नहीं सकते। फिर दो की चार सुनाएंगे, जो सुनेंगे वो अंदर परेशानी पैदा कर देगा और हम भी जैसे को तैसा उत्तर देने लगेंगे। लेकिन हमें इस जीवन में बहुत सहनशील बनना है, सब कुछ समा लेना है, धारणाओं को भी समा लेना है, प्योरिटी को भी समा लेना है, दूसरों की बातों को भी समा लेना है, बाबा की सब बातों को, ज्ञान रत्नों को जीवन में समा लेना है। तो बाबा की बातें समाते चलेंगे तो और सब जो बातें होती हैं उनको समाना भी सहज हो जाएगा। तो आइए इन दोनों शक्तियों से हम अपना श्रृंगार करें और अपने को महान योगी बनाएं। ओम शांति।